वनो का उप्योग और सनरक्षन पिछले 150 वर्षों में हमारे देश में वनो की बेतहाशा कटाई हुई है जिसके फलसरूप आज केवल 23 प्रतिशत भूमी पर वन बचे हैं ये वन भी संभावता पर्यापत रूप से घने नहीं है इसके कई कारण रहे हैं सबसे प्रमुक कारण बढ़ते शहरी करण और अध्योगिक विकास है लकडी बास आदी की आविशक्ता बढ़ने के कारण बहुत तेजी से वनो को काटा जा रहा है वन विभाग का एक काम है अवैद कटाई रोकना और एक योजना के तहट बूढे पेड़ों को काटना और बेचना लेकिन लगातार यह दबाव रहा है कि विभाग अधिक्तम आमधनी कमाए वर्ष सन 1980 के आकड़ों से पता चलता है कि पूरे देश के वन विभागों ने वनो पच बेच कर वन विभाग के सारे खर्च निकालने के बाद देश को एक लाख चौवन हजार साथ सो अठाईस करोड रुपियों का फाइदा पहुँचाया था केवल अविभाजित मध्यप्रदेश से 49,509 करोड रुपियों का फाइदा बताया गया है इससे हम देख सकते हैं कि हाल तक वनों का व्यवसाइक दोहन किया जाता रहा है ये तो रही वैद कटाई की बात इसके अलावा नीजी ठेकेदार वनों की बेतहाशा कटाई करते र पारण यह रहा है कि हमारी बढ़ती आबादी को पिछले 60 साल के विकास के बाद भी हम वैकल्पिक आजीवी का नहीं उपलब्ध करा पाए हैं परिणाम सरुप इस बढ़ती आबादी के पास खेती करने के अलावा कोई चारा नहीं रहा खेती बढ़ाने का एक मात्र उपा पाए रहा है वनों को काटना आमतोर पर यह दबाओ उन लोगों पर पड़ा जो सबसे गरीब थे और जिनके पास सिक्षा या और कोई आजीवी का का साधन नहीं था जो लोग खेती करने के लिए साधन नहीं जुटा पाए वे जंगलों में जानवर चरा कर गुजारा करने लगे इसका भी जंगलों पर विपरीत प्रभाव पड़ा देश में जो विकास हुआ वह भी वनों के लिए अकसर खत्रा ही बना सडकों वर रेल लाइनों के लिए वनों को काटा जाना आम बात है या फिर बांधों वर खदानों के लिए वनों की बली चढ़ाई गई इन अलग अलग तरह के लोग अलग अलग तरह से उपयोग करते हैं एक और आदिवासी हैं जो सदियों से इन वनों में रहते आए हैं और उनको नुकसान पहुँचाए बिना उनका उपयोग करते आए हैं जब उन्होंने वनों में खेती भी की तो वे जूम खेती का तरीका जिससे खेतों पर कुछ वर्षों के उपियोग के बाद फिर से जंगल को पनपने दिया जाता था। जब भारत में अंग्रेजों का शासन स्थापित हुआ तो वे बड़े पैमाने पर लकड़ी का व्यापार करने लगे और जंगल काट कर खेती करवाने लगे ताकि उनकी आय बढ़े। इससे जंगलों को नुकसान पहुँचा और आदिवासियों के पारंपरिक खेती और वन विभाग बनाया और वन विभाग ने सारे वनों का नियंत्रण अपने हाथ में ले लिया। आदिवासी जो पहले सामोहिक रूप से वनों के मालिक थे अब जंगल में शिकार करने या वनोपज एकत्र करने पर गुनाहगार बनाए गये। अंग्रेज यह कहने लगे कि यह और सिक्षित आदिवासी ही जंगलों का नाश कर रहे हैं और जंगलों को उनसे बचाना होगा।